इस लेक्चर में मैं आपको Python ka chilla के अंदर जितने भी लॉगिन्स आपने क्रिएट करने हैं या वेबसाइट्स की आईडीज़ बनानी है उनके बारे में इंट्रोडक्शन देने वाला हूँ, और ये आईडीज़ पूरे के पूरे data science जर्नी के लिए आपके साथ चलेंगी। कौन सी वेबसाइट्स हैं, कौन से लॉगिन्स हैं, चलिए देखते हैं। मैं स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ and then it will be easier for you to understand कि हमारे पास जो है वो कौन कौन से जो लॉगिन्स हैं उन्हें हमने बनाना है। Can you see the screen guys? Right, you can. Important logins to make या वेबसाइट्स जो हैं हमारे पास कौन कौन सी हैं। ये कुछ वेबसाइट्स हैं जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। सबसे पहली है जनाब ऑफ कोर्स codanics डॉट कॉम। इस पर अपने अपनी लॉगिन आईडी ज़रूर बनानी है क्योंकि आप इससे देख के इनरोलमेंट करवाएंगे, जो मैंने लेक्चर के स्टार्ट में बताया था। आप में से काफ़ी लोगों को मसला आ रहा है, सो मैंने पहले भी बताया कि मैंने प्रॉपर एक वीडियो बनाई है कैसे इनरोल करवाना है, उसको आप देखें, then it will be easier for you. दूसरी है गिटहब डॉट कॉम। इस पर आपने आज ही अपनी आईडी बना लेनी है, साइन अप कर लेना है, ठीक है। कैसे दिखती है ये वेबसाइट मैं आपको वो भी दिखाऊंगा, बट पहले देख लीजिए। फिर है जनाब Kaggle dot com. Kaggle dot com पे अपनी आईडी आपने बना लेनी है, फ्री में है, कोई एक रुपया नहीं लगना आपका, ठीक है। And then you have YouTube dot com. अच्छा, ऑफ कोर्स आपके पास यूट्यूब की आईडी है, लेकिन कोशिश करें कि आपके इनिशियल और लास्ट नेम के नाम से अगर आईडी हो तो हमें एनालाइज करने का अच्छा मौका मिल जाएगा जब आप कमेंट कर रहे होते हैं ऑन वीडियोस। अदरवाइज कोई भी आईडी है इट्स फाइन, ठीक है। एक आपको और मशवरा है मेरा, मेरा टाइम इस मशवरे ने बहुत बचाया है, मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। आपको पता है पाकिस्तान के अंदर अगर आप यूट्यूब प्रीमियम परचेज करते हैं वो तकरीबन ग्यारह सौ रुपये में टैक्स वैक्स डाल के पांच लोगों को यूट्यूब प्रीमियम फ्री आता है, जिसमें आपको एड्स नहीं आती यूट्यूब में, एड्स नहीं आती, प्लस आपको कंटेंट बहुत हैवी किस्म का मिलता है। सो अगर आप परचेज करना चाहें वो, I am just saying कि ग्यारह सौ रुपया पर मंथ अगर आप लगा लें, पांच लोग मिलके, दो दो सौ रुपया भी नहीं आना, इन्हें दे आम गोलगप्पे खा जाती है। सो अगर आप वो पांच लोग मिलके यूट्यूब प्रीमियम ले लें और ऑफ कोर्स आपका एड्रेस सेम वो आपने शो करवाना होता है, देन वो मिलता है, तो उसमें आपको बहुत फ़ायदा होगा, आपकी प्रोडक्शन टाइम बढ़ जाएगा, एक्टिविटी बढ़ जाएगी। कैसे मैं आपको बताता हूँ। यूट्यूब में जब एड्स आती हैं वो थर्टी सेकंड की, मुझे पता है मुझे फ़ायदा है एड्स का, बट I am saying कि थर्टी सेकंड, सिक्सटी सेकंड, कभी कभी फिफ्टीन सेकंड, कभी कभी स्किपेबल, कभी कभी अनस्किपेबल। अगर आप रोजाना छः घंटे भी यूट्यूब पे बैठते हैं, कम से कम तीस मिनट आप एड्स देख रहे हैं, कम से कम एक अंदाजे के मुताबिक, चलो तीस नहीं पंद्रह ही सही, वो आपकी डिस्ट्रैक्ट भी करता है आपको और उनसे, अ, मसला भी होता है। तो इस वजह से यूट्यूब प्रीमियम अगर आप परचेज करना चाहें गो फॉर इट। ये चार वेबसाइट्स हैं, ये वेबसाइट्स आपने ज़रूर इनके लॉगिन आईडीज़ बना लेने हैं, ठीक है। देन आपके पास जो अगली चीज़ है वो है जनाब पचास हज़ार डॉलर का student and teacher developer pack, जो आप अपनी स्टूडेंट या प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी की आईडी से गेन कर सकते हैं फ्रॉम गिटहब। इसके अंदर इतनी ज़्यादा डेवलपर पैक के अंदर चीज़ें हैं जिनकी वर्थ मैंने डरते डरते पचास लिखा है, यूजुअली अस्सी हज़ार डॉलर से भी ज़्यादा है। अब मुझे पता है कि सारे के सारे हमारे काम की नहीं है, बट यार फ्री में मिल रहा है ना, क्यों ना लें, समझ रहे हैं बात को। सो गो फॉर इट। ये वाला जो है गिटहब स्टूडेंट डेवलपर पैक, अगर आप देखेंगे टीचर डेवलपर पैक और स्टूडेंट डेवलपर पैक, इसको ज़रूर आप लें और इसको एक्टिवेट करें अगर आपके पास स्टूडेंट आईडी कार्ड है या आपके पास अगर टीचर की आईडी है। यूजुअली क्या होता है, गिटहब की आईडी आप प्रोफेशनल आईडी से बनाएं, प्रोफेशनल ईमेल से बनाएं, तो वो आपके लिए आसान होगा, ठीक है। So this is just a perk जो मैं आपको देना चाहता हूँ। ऑफ कोर्स अगर आपको कोई मसला आता है तो भाई गिटहब के ट्यूटोरियल बेबहा पढ़ें यूट्यूब पे, वहाँ से देखिएगा। I can not help you to gain this access, क्योंकि अगर इसके पीछे हम लग गए तो मैं हर स्टूडेंट को पकड़ के पकड़ पकड़ के अप्लाई करवाने बैठ गया तो टाइम, टाइम ज़्यादा लगना है। So it's up to you, आप एक दूसरे की हेल्प करें कम्युनिटी में and then you can achieve this perk. फिर आगे चलते हैं, अगर आप student and teacher developer pack लेते हैं ना तो गिटहब को पायलट आपको फ्री में मिलता है उसमें। अगर फ्री में ना लें तो ये को पायलट दस डॉलर पर मंथ इसकी प्राइस है, बिजनेस लेना है तो उन्नीस एंड सो ऑन। तो अगर आप गिटहब को पायलट लेना चाहते हैं तो teacher and student developer pack आपको फ्री में ये देता है, ठीक है। क्या है ये को पायलट? आप यही समझ लें आप कोडिंग कर रहे हैं, आपके साथ पायलट सीट पे एक और बंदा बैठा हुआ है जो आपका काम तेज़ी से कर रहा है, ठीक है। आप सिर्फ उसे बताते हैं मैंने ये करना, वो लिख देता है, वो कोड भी लिख देता है, प्रिडिक्ट भी कर देता है एंड AI जनरेटेड कोड आपके पास आ जाता है। So this is another perk for that. अब आप सोच रहे होंगे हमें इतनी चीज़ें बता दी हैं तो website पे जाना तो मुश्किल होगा। Let's do it together. मैं भी आपको वेबसाइट्स भी ओपन करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से ये जो चीज़ें हैं हम अप्लाई भी कर सकते हैं और किस तरीके से ये चीज़ें हमारे लिए ज़रूरी हैं। ले जनाब, गूगल पे जाना है आपने सबसे पहले, ऑफकोर्स codanics डॉट कॉम का आपको पता है, मैं उसके बारे में बात नहीं करता। आपने गिटहब पे लिखना है यहाँ पे और यहाँ से आपने ज्वाइन पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। यहीं से कर लें या आप गिटहब पे जाने के बाद, ऑफकोर्स मेरी आईडी बनी हुई है यहाँ पे, सो आई एम नॉट सेइंग कि, अ, मैं यहाँ पे आपको साइन इन करके दिखाऊं। मेरी आईडी बनी है, आपने ज्वाइन पे क्लिक करके यहाँ से लॉग इन कर लेना, साइन अप कर लेना है। एक टिप ये है कि गिटहब पे अगर आप स्टूडेंट डेवलपर पैक, यानी कि student developer pack, GitHub student developer pack पे अगर आप अप्लाई करते हैं या टीचर डेवलपर पैक पे अप्लाई करते हैं, you need to turn on two factor authentication for your GitHub account. जैसे होता है ना, टू फैक्टर की ऑथेंटिकेशन करवानी है अपने गिटहब अकाउंट की, यानी कि आपको मोबाइल पे कोड आए, समथिंग लाइक दैट, ठीक है। सो वो एक्टिवेट करवा लीजिएगा, उसके बगैर नहीं होना। देन यहाँ पे स्टूडेंट प्रोग्राम है, एक्सप्लोर स्टूडेंट प्रोग्राम के बेनिफिट्स अगर आप देखें तो जनाबे वाला इतने बेनिफिट्स हैं। अगर मैं चेक करूँ, अनलिमिटेड रिपोजिटरीज आप बना सकते हैं, बिल्ड एनीवेयर कहीं पे भी काम कर सकते हैं, more room for ideas, cloud आपके पास है, लर्न फास्टर है, माइक्रोसॉफ्ट के आपके पास ऑफर है, न्यू रिलिक की, and there are many other things. ये जितने भी पर्क्स हैं अगर आप नीचे तक जाएंगे you will see a lot, ठीक है।
और अगर आप यहाँ पे, मैं थोड़ा सा बैक जाता हूँ, स्टूडेंट के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, explore student programs, developer pack, और यहाँ पे थोड़ा सा नीचे जाते हैं, you will see कि ये आपको फ्री में मिलेगा। अब इसका सबसे बड़ा पर्क ये है कि गिटहब प्रो आपके पास फ्री में आ जाएगा अगर आप स्टूडेंट हैं या टीचर हैं। गिटहब प्रो, प्रो अकाउंट गिटहब का आपके पास फ्री में आ जाएगा अगर आप वेरीफाई करवा लेते हैं। ये को पायलट इसके अंदर फ्री में है। And then these are all perks जो आपको फ्री में मिलने वाले हैं, ये सारे, ये चेक करें। ये मोबाइल ऐप डेवलपमेंट भी आप फ्री में कर सकते हैं। There are many other things. मैं अब अगर पढ़ने जाऊँ it will take a lot of time, लेकिन बेहतर यह है कि आप खुद से पढ़ लें। इसमें क्लाउड कंप्यूटर भी आपको फ्री में डोमेन्स भी मिल रही हैं, and there are many other things. ठीक है जी, तो ये डेवलपर पैक आपने अप्लाई करना है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो यहाँ पे क्लिक करके, अगर टीचर हैं तो यहाँ पे क्लिक करके। ठीक हो गया। These are few things. Of course मैं टीचर हूँ यूनिवर्सिटी के अंदर, तो मेरे पास ऑर्गेनाइजेशन की वजह से I am eligible for that, तो मैंने इस पर अप्लाई किया हुआ है। आगे हम चलते हैं कैगल डॉट कॉम के ऊपर। कैगल डॉट कॉम के ऊपर आपको याद होगा कि जब भी आप कैगल डॉट कॉम के ऊपर जाते हैं, you see this kind of interface. ठीक है, कैगल डॉट कॉम। ठीक है, आपने ऑफकोर्स इसके अंदर साइन इन करना है। साइन इन करके यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक कर दें तो अपने ईमेल के साथ भी कर सकते हैं वैसे भी। सो, इसमें साइन इन करने का क्या फ़ायदा है, कैगल के अंदर बेबहा डेटा सेट्स फ्री में पड़े हैं। इतने डेटा सेट्स हैं कि आप सोच नहीं सकते कि कितने हो सकते हैं। आई एम जस्ट सेइंग कि इसकी सिंपल सी एग्जांपल मैं आपको ये दे देता हूँ कि अगर आप कैगल के ऊपर डेटा सेट्स को काउंट करें, ये जितनी दफ़ा आप काउंट करेंगे उतनी दफ़ा ये बढ़ते जाएंगे, और हर एक डेटा सेट दूसरे से जो है वो डिफरेंट भी है और उससे मिलता जुलता भी होता है। अदर देन दैट अगर आप बात करें मॉडल्स की, there are many trained machine learning models, वो फ्री में यहाँ पे पड़े हैं। कोड की बात करें तो वो भी फ्री में पड़े हैं। आप लोगों की डिस्कशंस भी देख सकते हैं। And then there are many other perks, जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ ज़ीशान उल हसन उस्मानी साहब का, तो अभी आपको समझ आ जाएगी। सो ये है ज़ीशान उल हसन उस्मानी साहब जिनकी मैं बात करता हूँ। ये ग्रैंड मास्टर हैं इस वक्त डेटा सेट के, इन्होंने इतने डेटा सेट अपलोड किए हैं, तो आपको ये रैंकिंग भी मिलती है। ठीक है, रैंकिंग मिलती है आप जितना काम करते हैं, डिस्कशन की रैंकिंग होती है, बाकी चीज़ों की। इनका लेटेस्ट डेटा सेट्स के अंदर बड़ा फनी फनी डेटा सेट्स भी है, लेकिन अगर आप गौर करें तो इनके ये इंपॉर्टेंट डेटा सेट्स हैं। मैं यहाँ पे करता हूँ जनाब रिसेंटली अपडेटेड शहबाज शरीफ की 43 की स्पीचेस का एनालिसिस किया है, इमरान खान की, फिर ट्रंप की, फिर पाकिस्तान का तोशाखाना फाइल्स को इन्होंने एनालाइज किया है, the Trump tax files, Pakistan national, and there are many other data sets. So इसी तरीके से पाकिस्तान में काफ़ी लोग हैं और पाकिस्तान में होने के अलावा बाहर गोरे भी काफ़ी हैं जिनके साथ हम मिल के काम कर सकते हैं। ठीक है, so this website is very resourceful. अच्छा, एक website का मैं यहाँ पे आपको बताना भूल गया, that is hugging face.
ये हम लेटर ऑन machine learning में देखेंगे, लेकिन अगर आप इसी, इसकी अभी से आईडी बना लें that would be easier for you. Hugging Face, ठीक है। और हगिंग फेस के ऊपर जितने आपके ओपन सोर्स मॉडल्स पड़े हैं, डेटा सेट्स पड़े हैं, यू कैन सी यहाँ पे 2,20,851 डेटा सेट्स पड़े हुए हैं हगिंग फेस पे, जिससे आप पोर्टफोलियो डेवलप कर सकते हैं, ठीक है। हसन भाई ज़रा जाग के मॉडल्स देख लें, ठीक है। And there are many other things जो आप फ्री में यूज़ कर सकते हैं, जो हम आने वाले दिनों में भी करने वाले हैं। बताने का मकसद ये है, you should actually make your accounts on these websites as soon as you can, right जी, ठीक हो गया। और गिटहब कोपायलट ऑफ कोर्स, अगर आप यहाँ पे लिखेंगे गिटहब कोपायलट तो आपके पास ये कुछ इस तरीके से website आएगी। अगर आप साइन इन करके यहाँ पे एक्सप्लोर करेंगे तो आपके पास गिटहब कोपायलट एक्टिवेट हो जाएगी, राइट। यहाँ तक क्लियर होगी जी बात। अच्छा जी, ये तो होगी वो वाली वेबसाइट जिनके आपने अकाउंट बनाने हैं। अकाउंट बनाने के साथ साथ आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि अकाउंट याद भी रखिएगा, भूल ना जाइएगा और इनको एक्सप्लोर करते जाइएगा। तो मेरा एक तरीकाकार होता है चीज़ों को याद रखने का, मैं गूगल क्रोम में एक ग्रुप बना लेता हूँ या गूगल क्रोम में उन्हें बुक मार्क कर लेता हूँ। तो ये दोनों तरीके मैं आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि ज़ाहिर बात है we are not only learning here but we are also practicing many things here. So for example ये मैंने गिटहब का आईडी बनाया है, ठीक है। मैं यहाँ पे स्टार पे क्लिक करूँगा, ये यहाँ पे मेरे पास गिटहब आ जाएगा इस तरीके से, ठीक है। मैं एक और काम कर सकता हूँ, इन सभी को सिलेक्ट करके शिफ्ट दबाऊंगा, यहाँ पे क्लिक किया, फिर एंड वाले पे क्लिक किया, ये सारे सिलेक्ट हो गए। राइट क्लिक करके I can add tabs to new group, यहाँ पे मैं कह दूंगा इंपॉर्टेंट लॉगिन्स, ठीक है। और मैं जैसे राइट क्लिक करके इसे सेव ग्रुप करूंगा ना, यू विल सी कि ये वाला ग्रुप यहाँ पे सेव हो गया, राइट। मैं इसको अब यहाँ पे राइट क्लिक करके हाइड ग्रुप करूंगा ना, तो मेरे पास अभी भी सेव है, लेकिन इफ आई क्लिक हियर तब ये ओपन हो जाएगा। इसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस कीजिएगा। I don't know कि आप लोग ये बुक मार्क को यूज़ करते हैं कि नहीं। ਅੱਧੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ बुक मार्क ही नहीं आ रही होनी, उनको भी बता देता हूँ कैसे आनी है। सिंपली आपने जाना है बुक मार्क एंड लिस्ट पे, बुक मार्क ऑल टैब की बजाय आपने यहाँ पे शो बुक मार्क या हार्ड हाइड बुक मार्क पे क्लिक करना है। Control shift B, control shift B, ठीक है, लाइक दिस। ये आ गई, ये गई, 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 ठीक है। So this is how you can do that. मैं यहाँ पे हाइड कर देता हूँ इस ग्रुप को। And this was all about the logins. और इंशाल्लाह यू विल सी कि आने वाले दिनों में हम वन बाय वन करके ये वेबसाइट्स भी देखेंगे, राइट जी। अब अगर आपने गिटहब का आईडी बना ही ली है और आप गिटहब पे लॉगिन हो ही चुके हैं, तो पहला स्टेप आपने क्या करना है, which will save tons of your efforts, वो क्या है? ये जो हमारी गिटहब की रेपोजिटरी है ना, python ka chilla 2024 जो मैंने आपको बताई थी, आपने यहाँ पे फोक पे क्लिक करना है एंड स्टार कर लेना है इसे।
fork and star. इससे क्या होगा, जितनी भी अपडेट्स होंगी उसके नोटिफिकेशन आपको मिलते जाएंगे। मैं कोई भी कोड अपलोड करूंगा आपके सामने आ जाएगा। ये लिंक जो है गिटहब रेपोजिटरी का, ये यहाँ पे पड़ा है, resources GitHub repository for the course. Otherwise अगर आप मेरी गिटहब पे जाएंगे, अम्मार तुफैल लिखेंगे, you will see python ka chilla 2024 there. और आप चलो बाकी छोड़ें, गिटहब पे जाके सिर्फ यही लिख दें, मेरे अलावा कोई नहीं python ka chilla करवाता। सो ये आपके पास ऊपर के सामने आ जाएगी ये repository. You need to fork and star, ठीक है, इससे आपको फ़ायदा है, राइट। अब एक और चीज़, अगर आपको लगता है कि आपका कोई क्वेश्चन है गिटहब से related, please go to the issues and start new issue here, right. अगर आपको लगता है कि मेरा अभी भी काम नहीं चल रहा जो मैंने यहाँ पे कोड्स के अंदर जाके डिबगिंग की थी, you can go to issues और यहाँ से नया इशू स्टार्ट कर सकते हैं and people can reply you. तो ये भी एक कम्युनिटी डेवलपमेंट होती है जब आप machine learning और data science का काम करते हैं, सही है। या आहिस्ता आहिस्ता समझ आ जाएगी इंशाल्लाह, हम इन चीज़ों की प्रैक्टिस करते जाएंगे। ओके, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब चलते हैं हम अगले लेक्चर की तरफ।